नमस्कार, Meri Healthy Life में आपका स्वागत है। आज हम आंवला यूरिन की जलन को दूर करने में कैसे लाभदायी है वो देखेंगे। यूरिन में जलन होने के कारण कई तरह के होते हैं, जैसे यूरिन इन्फेक्शन या गरम मसालेदार खाना खाने से शरीर में पित्त बढ़ जाता है, जिसके कारण भी यूरिन में जलन होती है। हाई डोज की दवाइयों का ज़्यादा सेवन करने से उसकी साइड इफेक्ट के कारण भी जलन होती है। ज़्यादा चाय या कॉफ़ी पीना भी यूरिन में जलन का कारण बन सकता है। जो लोग पानी कम पीते हैं उनके शरीर में गर्मी की मात्रा बढ़ जाती है और उसके कारण भी यूरिन में जलन होती है। यूरिन में जलन ज़्यादा बढ़ जाती है तो कभी-कभी बुखार भी आ जाता है और किडनी पर भी उसकी इफेक्ट हो जाती है। यहाँ मैं जो रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ उसे करने से यूरिन खुलकर आता है और जलन भी दूर होती है, साथ में constipation यानी कब्ज भी दूर होती है और पेट भी साफ हो जाता है। इसे पीने से महिलाओं में जो श्वेत प्रदर की परेशानी होती है वो भी थोड़े ही दिनों में दूर हो जाती है। यहाँ हम तीन बड़े आंवले लेंगे, उसे अच्छी तरह पानी से धोकर उसके टुकड़े कर लेंगे। फिर मिक्सर जार में उन टुकड़ों के साथ वन फोर्थ कप पानी डालकर उसका रस निकालेंगे और फिर स्ट्रेनर या कॉटन कपड़े से उसे छान लेंगे। अब इस आंवले के रस में एक टेबलस्पून जितना शहद यानी honey ऐड करेंगे, फिर उसे अच्छी तरह से स्पून से मिक्स कर लेंगे और आराम से पीने का मजा लेंगे। इस तरह आंवला और शहद का रस सुबह में खाली पेट पीने से थोड़े ही दिनों में शरीर में ठंडक हो जाती है और यूरिन की जलन दूर हो जाती है। यदि आंवला मिलना पॉसिबल न हो तो आंवले का पाउडर भी शहद के साथ ले सकते हैं। आंवला और शहद का रस शरीर में टॉनिक का भी काम करता है। आप शरीर में शक्ति और स्फूर्ति बनाए रखना चाहते हो तो इस रस को पीने के बाद ऊपर से दूध पीने से वो हमारे शरीर के लिए शक्तिवर्धक ड्रिंक हो जाता है और पूरे दिन शरीर में ताकत बनी रहती है और प्रसन्नता का अनुभव होता है। आंवला एक ऐसी चीज है जिसे हम दूध के साथ भी ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करना न भूलें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार, स्वस्थ रहे, खुश रहें।